नमस्कार, आप सभी का स्वागत है द Education में। सीएसबीसी वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम चल रही है और अभी फ़िलहाल एक दिसंबर से लेकर पाँच दिसंबर तक परिवहन विभाग के अंतर्गत चलन दस्ता सिपाही के पद पर जो वैकेंसी दी गई है, इसका फिजिकल एग्जाम होगा और एक दिन में जो फिजिकल एग्जाम का हाल है उसकी जानकारी आज न्यूज़पेपर के माध्यम से भी प्रकाशित की गई है, जो आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे। और इससे पहले चालक सिपाही का भी फिजिकल एग्जाम हो गया है, उसका भी जो न्यूज आई है उसके माध्यम से भी आप सभी को पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, फिजिकल एग्जाम के लिए इस बार आपको काफ़ी अधिक समय मिला है, जिससे उम्मीद की जा रही थी कि इस बार पुराने वैकेंसी के फिजिकल एग्जाम के अनुसार इस बार फिजिकल एग्जाम में बच्चे अधिक क्वालिफाई करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। जिस प्रकार पुराने वैकेंसी का जो फिजिकल एग्जाम चल रहा था, जितने बच्चे पहले क्वालिफाई कर रहे थे फिजिकल एग्जाम में, ठीक उसी प्रकार भी अब तक जो फिजिकल एग्जाम हुआ है उतने ही परसेंटेज बच्चे क्वालिफाई कर रहे हैं। यानी किस कारण से फिजिकल एग्जाम में बच्चे इतनी अधिक मेहनत करने के बाद भी क्वालिफाई नहीं कर रहे हैं, इसकी जानकारी भी आप लोगों को हम वीडियो के माध्यम से देंगे। फिलहाल आज की जानकारी जो दी जा रही है वह जानकारी आप लोगों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, इसलिए अगर आप लोग फिजिकल एग्जाम देने वाले हैं तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अभी तक अगर आप लोगों ने द Education चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग द Education को और दोस्तों, इससे पहले हमने आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दिया है कि अब तक सीएसपीसी के द्वारा जो भी वैकेंसी दी गई है या बिहार दुर्गा की जो भी वैकेंसी दी गई है उसका फिजिकल एग्जाम हुआ है, तो फिजिकल एग्जाम में कितने परसेंट बच्चे क्वालिफाई किए हैं इसकी पूरी जानकारी भी हमने आप सभी को इस चैनल के माध्यम से दे दिया है। लेकिन पुराने वैकेंसी के अनुसार ही इस बार भी फिजिकल एग्जाम उसी प्रकार से लिया जा रहा है और लगभग उतने ही परसेंट बच्चे इस बार भी क्वालिफाई कर रहे हैं, जो आप लोग देख सकते हैं। आज सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं पुराने वैकेंसी का एक उदाहरण फिर से हम आप लोगों को दे रहे हैं। यानी फिजिकल एग्जाम में बयालीस हज़ार सात सौ उनसठ अभ्यर्थियों को बुलाया गया था, जबकि बीस हज़ार एक सौ संतानवे अभ्यर्थी दौड़ में असफल हो गए थे और शेष बाईस हज़ार पाँच सौ बासठ अभ्यर्थी दौड़ में सफल हुए थे और इसमें से छः हज़ार आठ सौ इकतालीस अभ्यर्थी दौड़ के अन्य अन्य शारीरिक दक्षता परीक्षा जैसे हाई जंप या गोला फेंक या दस्तावेज इसमें वह क्वालिफाई नहीं किए थे। यानी बयालीस हज़ार सात सौ उनसठ अभ्यर्थी में से पंद्रह हज़ार सात सौ इक्कीस बच्चे ही इतना बच्चे ही क्वालिफाई किए थे, यानी लगभग सैंतीस परसेंट बच्चे क्वालिफाई किए थे। यानी पुराने वैकेंसी की बात करें तो पुराने वैकेंसी में भी फिजिकल एग्जाम में छत्तीस से लेकर चालीस परसेंट से कम ही बच्चे फिजिकल एग्जाम में क्वालिफाई कर रहे थे। और अब तक भी सीएसबीसी के द्वारा जो फिजिकल एग्जाम चल रहा है, उसी के इस पुराने वैकेंसी के फिजिकल एग्जाम के अनुसार ही इस बार भी फिजिकल एग्जाम में उतने ही परसेंट बच्चे क्वालिफाई कर रहे हैं। तो दोस्तों, एक दिसंबर को चलन दस्ता सिपाही के पद पर जो वैकेंसी दी गई है उसका फिजिकल एग्जाम हुआ है, तो उसके बारे में जानकारी आज न्यूज़पेपर के माध्यम से प्रकाशित की गई है, जिसके माध्यम से आप सभी को इम्पोर्टेंट जानकारी देंगे। यानी चलन दस्ता सिपाही की भर्ती पाँच तक होगी। पहले दिन तीन सौ पैंसठ अभ्यर्थी शामिल हुए हैं। परिवहन विभाग में चलन दस्ता सिपाही की सीधी भर्ती के लिए पाँच दिसंबर तक शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के माध्यम से आयोजित इस परीक्षा के पहले दिन चार सौ तिरासी अभ्यर्थी शामिल होने थे। एक दिसंबर से शुरू हो चुकी शारीरिक दक्षता परीक्षा में पहले दिन तीन सौ पैंसठ अभ्यर्थी शामिल हुए हुए हैं, जिसमें से एक सौ चौवालीस अभ्यर्थी दौड़ में सफल हुए हैं और वहीं ऊंची कूद गोला फेंक में एक सौ बाईस अभ्यर्थी सफल हुए हैं, मात्र दो अभ्यर्थी असफल रहे हैं। इसके आगे ऊंचाई और सीना माप में छः अभ्यर्थी को असफल हाथ लगी है, असफलता हाथ लगी है और कुल 136 अभ्यर्थी ही सफल हो पाए हैं। यानी तीन सौ पैंसठ अभ्यर्थी में से मात्र तीन एक सौ छत्तीस ही अभ्यर्थी फिजिकल एग्जाम में पूरी तरह से क्वालिफाई हुए हैं। अब सफल हुए अभ्यर्थी के अभिलेख के सत्यापन की प्रक्रिया चल रही है। गौरतलब है कि पाँच दिसंबर तक चलने वाली चलन दस्ता सिपाही भर्ती शारीरिक दक्षता परीक्षा पटना गर्दनीबाग हाई स्कूल में लिया जा रहा है। इन दोस्तों, इससे पहले भी जो सिपाही होमगार्ड सिपाही का जो फिजिकल एग्जाम हुआ है उसमें भी इसी प्रकार से हाल है, उसी प्रकार की जानकारी हमें मिल रही है। यानी पुराने फिजिकल एग्जाम के अनुसार ही इतने ही परसेंट बच्चे इस एग्जाम में भी क्वालिफाई कर रहे हैं, जो आप लोग देख सकते हैं सैंतीस पॉइंट टू सिक्स परसेंट ही बच्चे फिजिकल एग्जाम में पूरी तरह से क्वालिफाई कर रहे हैं, जो आप लोगों को इससे पहले भी हमने दिखाया है और उससे काफ़ी दिन पहले वीडियो के माध्यम से भी हमने सारी वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया था कि फिजिकल एग्जाम में कितने परसेंट बच्चे क्वालिफाई कर रहे हैं। यानी दोस्तों, इस बार काफ़ी अधिक समय मिला था फिजिकल एग्जाम के लिए, फिर भी बच्चे को जितनी उम्मीद थी कि उतना परसेंट बच्चे इस बार लग रहा था कि लगभग 40 से 45 परसेंट बच्चे फिजिकल एग्जाम में क्वालिफाई करेंगे, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। बाकी आगे की जानकारी के लिए आप लोग हमारे चैनल पर बने रहे। फिजिकल एग्जाम से संबंधित पल पल की जानकारी आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। Thank you.